Hi Friends, मैं Reshu एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel Reshu's vlogs में। प्रेगनेंसी की एक आम समस्या जिसका सामना हर pregnant lady को करना पड़ता है वो है Hemoglobin की कमी, मतलब खून की कमी, जो हर pregnant lady को होती ही है प्रेगनेंसी के टाइम पे, क्योंकि बेबी को बनने में बहुत ज़्यादा हमारी बॉडी के ब्लड की ज़रूरत पड़ती है जिससे कि बेबी बनता है, तो इसलिए हमारी बॉडी में ब्लड की या Hemoglobin की कमी हो जाती है। तो आज मैं आपके लिए Hemoglobin की कमी के लिए कुछ ऐसे उपाय लाई हूँ जो आप इजीली उनको अपनाकर अपना Hemoglobin लेवल बढ़ा सकते हैं। बात ये है कि आप कैसे पहचानेंगे कि आपका Hemoglobin कम हो रहा है। HB का टेस्ट होता है, उसके ज़रिए आप जान सकते हैं, लेकिन इसके साथ साथ कुछ ऐसे भी लक्षण होते हैं जिनको आप देखकर पहचान सकते हैं कि आपको Hemoglobin की कमी होने लगी है, मतलब आपके शरीर में खून की कमी होने लगी है। तो चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि अगर हमारे शरीर में प्रेगनेंसी के टाइम पे खून की कमी हो रही है तो उसको पहचानने के क्या लक्षण हो सकते हैं। प्रेगनेंसी में वैसे जो एक सही क्वांटिटी होती है Hemoglobin की वो 10.5 तक होनी चाहिए, इससे कम नहीं होनी चाहिए, नहीं तो delivery के टाइम पे प्रॉब्लम आती है। चलिए जानते हैं हम इसके क्या लक्षण होते हैं। पहला लक्षण होता है आपकी स्किन, लिप्स और नेल्स का पीला पड़ना। अगर आपकी स्किन पीली पड़ रही है तो आप समझ जाइए कि आपको Hemoglobin की कमी हो रही है। और दूसरा लक्षण है कमजोरी और थकान फील होना। अगर आपको प्रेगनेंसी के टाइम पे कमज़ोरी और थकान फील हो रही है तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपको Hemoglobin की कमी हो चुकी है। तीसरा लक्षण है चक्कर आना। अगर आप बेवजह कहीं खड़े हुए हैं और आपको चक्कर आके आप गिर जाते हैं या आपको बेवजह कहीं चलने में या उठने में चक्कर आ रहे हैं तो भी आपको Hemoglobin की कमी हो सकती है। चौथा है सांस लेने में परेशानी होना। अगर आपको सीढ़ियाँ चढ़ते या किसी भी काम को करते टाइम अगर आपको सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है या कभी-कभी अचानक से आपकी सांस बहुत ज़्यादा मतलब, अ, फूलने लगती है, मतलब बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो ये कारण भी हो सकता है Hemoglobin की कमी का। पांचवा है धड़कन का बढ़ जाना। अगर आपकी धड़कन अचानक से बहुत ज़्यादा तेज़ हो गई है प्रेगनेंसी में, अचानक कभी-कभी जैसे कि आप उठे सो के या कुछ काम करते करते आपकी धड़कन बहुत ज़्यादा तेज़ चलने लगती है, तो ये कारण भी हो सकता है Hemoglobin की कमी का। अब हम जानते हैं कि आपको वो क्या उपाय हैं जो अपनी Hemoglobin या खून की कमी को पूरा करने के लिए करने हैं। सबसे पहला उपाय है कि आपको हरी पत्तेदार सब्जियां खानी है, क्योंकि हरी पत्तेदार सब्जियों में भरपूर मात्रा में आयरन पाया जाता है जो कि आपकी खून की कमी को पूरा करता है। हरी पत्तेदार सब्जियों में जैसे कि पालक, ब्रोकली, बीन्स, ये अपनी डाइट में इंक्लूड कीजिए। इससे जल्द से जल्द आपकी pregnancy me hemoglobin की कमी पूरी हो जाएगी। दूसरा, जैसे कि आप ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में अनाज खाएं, अनाज जैसे कि रोटियां, क्योंकि अनाज भी आपकी खून की कमी को पूरा करता है, तो आप रोटियां ज़रूर अपनी डाइट में इंक्लूड करें। जैसे दोनों टाइम है, लंच या डिनर में आप दो-दो रोटी अपनी डाइट में ज़रूर इंक्लूड कीजिए, इससे भी आपको खून की कमी दूर करने में हेल्प मिलेगी।
तीसरा उपाय जैसे कि राजमा है, सोया है और मसूर की दाल, ये चीज़ें आपको खानी है, इससे भी आपको खून की कमी दूर करने में आसानी होगी। चौथा उपाय है नट्स। नट्स में जैसे आप काजू ले सकते हैं, अखरोट ले सकते हैं, पिस्ता ले सकते हैं, बादाम भी ले सकते हैं। पांचवा है अंडे। अंडे में भी भरपूर मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है और ओमेगा थ्री फैटी एसिड भी पाया जाता है, जो आपकी खून की कमी को दूर करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। छठवां उपाय है कि आप विटामिन सी ज़्यादा से ज़्यादा लें। जैसे विटामिन सी के लिए खट्टे फल हैं, खट्टे फल में जैसे आपको पता ही है कि विटामिन सी पाया जाता है, खट्टे फल लीजिए आप। दूसरा, आप स्ट्रॉबेरी भी ले सकती हैं, साथ ही अपनी डाइट में टमाटर भी इंक्लूड कीजिए, शिमला मिर्च भी इंक्लूड कीजिए और ब्रोकली भी लीजिए। ये चीज़ें आपकी खून की कमी को दूर करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी, तो इनको अपनी डाइट में ज़रूर लीजिएगा, इनको स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। अगर आपको ऐसे सब्जी के साथ पसंद नहीं है तो आप नॉर्मल सलाद बना के, फ्रूट सलाद, उसमें आप टमाटर डाल लीजिए, ब्रोकली डाल लीजिए। ब्रोकली कच्चा भी बहुत अच्छा लगता है, आप ऐसे भी खा सकती हैं। सातवां उपाय है आप अनार और चुकंदर, इनको ज़रूर खाइएगा। इनमें भरपूर मात्रा में आयरन पाया जाता है जो कि आपकी खून की कमी को बहुत जल्दी दूर कर देते हैं। तो आप अनार और चुकंदर अपनी डाइट में ज़रूर लीजिएगा। आप इनको सलाद के रूप में भी ले सकते हैं। इसे स्नैक आपका कुछ भी खाने का दिन में मन कर रहा है, हल्की फुल्की भूख लगी हुई है, तो आप उस टाइम पे चुकंदर या फ्रूट सलाद बना के ले सकते हैं। आठवां उपाय है किशमिश बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है और अखरोट आपके खून की कमी को दूर करने के लिए। तो आप उनको ऐसे मत लीजिए जैसे कि साबुत है, ड्राइड बिल्कुल मत लीजिए। आप उनको ऐसा कीजिए, रात में अखरोट और किशमिश को एक साथ पानी में डिप करके रख दीजिए और सुबह सुबह खाली पेट इन दोनों चीज़ों को चबा चबा कर खाइए, तो इससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी खून की कमी को दूर करने के लिए। अगर ये सारे उपाय अपनाते हैं तो आपकी खून की कमी को दूर करने में कम से कम टाइम लगेगा, मतलब बहुत जल्दी आपकी खून की कमी दूर हो जाएगी, जो कि प्रेगनेंसी में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको अपना ब्लड का लेवल मेंटेन रखना होता है, जिससे कि आपको लास्ट टाइम पे नॉर्मल डिलीवरी या किसी भी तरीके की कोई भी कॉम्प्लिकेशन आपको ना हो पाए डिलीवरी के टाइम पे। तो अपनी हीमोग्लोबिन की मात्रा को बिल्कुल सही रखिए, टाइम टाइम पे अपना हीमोग्लोबिन चेक करवाते रहिए और डॉक्टर से भी एडवाइस लेते रहिए। साथ में जो भी डॉक्टर ने आपको फॉलिक एसिड एंड आयरन की टैबलेट दी हुई है उनको भी टाइम टाइम पर लेते रहिए। तो इससे आपको खून की कमी दूर करने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी और आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अब अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर और भी अच्छा लगा है और इस तरीके की और भी वीडियो आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तभी मिलेगा। Bye bye, take care, thank you.